Krunal और Pooran का तूफान आया, एलएसजी को 200 तक पहुंचाया। LSG वर्सेस PBKS मुकाबले की पहली पारी समाप्त हो गई है और लखनऊ सुपर जायंट्स ने स्कोर बोर्ड पर 20 ओवरों की समाप्ति के बाद 199 रन 8 विकेटों के नुकसान पर लगा दिया। अगर बात करें इस पारी की तो क्विंटन डिकॉक ने ताबड़तोड़ अंदाज में शुरुआत की। छह ओवरों में लखनऊ ने चौवन रन बनाए, किसकी बदौलत? क्विंटन डिकॉक की बेहतरीन पारी की बदौलत। उसके बाद उन्होंने वो सिलसिला, वो कारवां आगे भी बढ़ाया, लेकिन मिडिल ओवर्स में विकेट गिरते रहे। स्टोइनिस आए, प्रहार किया अच्छा खासा, लेकिन राहुल चहर के शिकार हुए। फिर आगे भी कई बल्लेबाज आए गए, लेकिन जो काम निकोलस Pooran ने आकर फिर किया, उसने पारी को रफ्तार दी, गति दी और फिर अंत में जाकर Krunal पांड्या ने बेहतरीन फिनिश किया इस पारी को, जिस कारण से Lucknow Super Giants above par total इस स्कोर पर, इस पिच पर लगा पाई है। ये जो 119 रन है, ये एक सुरक्षित स्कोर इस पिच पर आप मानकर चल सकते हैं, क्योंकि यहां के जो स्कोर ग्राउंड हैं उनके डायमेंशंस बड़े होते हैं। यहां पर आप उतने आसानी से चौके और छक्के अर्जित नहीं कर सकते और जो आउटफील्ड है वो भी थोड़ी सी स्लो दिखाई दे रही है। हाँ, पंजाब किंग्स के फेवर में जो एक बात रहने वाली है वो रहेगी ड्यू। ड्यू फैक्टर यहां पर अक्सर देखने को मिलता है। स्पिन बहुत नहीं हो पाएगा कंट्रोल गेंदबाजों से, वहां पर थोड़ा सा फायदा उठा पाएंगे, अन्यथा लखनऊ सुपर जायंट्स के बल्लेबाजों ने अपना काम किया है। क्विंटन डिकॉक की बेहतरीन अर्धशतकीय पारी आई है, कप्तान निकोलस Pooran ने भी बेहतर cricket खेला है। वहीं Krunal पांड्या, जिनके ऊपर पूरी की पूरी फिनिशिंग डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी थी, क्योंकि जब Krunal उतरे मैदान पर तो भैया न निकोलस Pooran थे क्रीज पर और आयुष बदोनी जो पिछले संस्करण में अच्छा खेल रहे थे, लेकिन उनके बल्ले पर बॉल अच्छे से नहीं आ रही थी, तो अकेले जिम्मेदारी थी कंधों पर किसके? Krunal पांड्या के। उन्होंने अच्छा खासा खेल दिखाया, 200 प्लस के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की और लखनऊ को सुरक्षित स्कोर तक पहुंचा दिया है। ये अब देखना दिलचस्प रहेगा कि लखनऊ के गेंदबाज कैसी गेंदबाजी कर सक, करते हैं यहां पर। वहीं जो स्पिन गेंदबाज हैं उनके ऊपर निर्भरता ज्यादा होगी, क्योंकि जो पंजाब किंग्स की स्पिन गेंदबाजी बल्लेबाजी है स्पिन के खिलाफ वो थोड़ी सी फ्रेजाइल है। वहां पर बेस्टो स्पिन के खिलाफ फंसते हैं, लियाम लिविंगस्टन स्पिन के खिलाफ फंसते हैं, फिर प्रभसिमरन सिंह स्पिन के खिलाफ फंसते हैं। तो ये जो सैम करन हुए या jiteshsharma हुए, ये सब स्पिनर्स को थोड़ा सा कठिनाई इनको स्पिनर्स को खेलने में होती है, जिस कारण से ये जो रवि बिश्नोई हैं, Krunal पांड्या हैं, इनके ऊपर दायित्व तो बड़ा होगा, जिम्मेदारी बड़ी होगी कि अगर ये मिडिल ऑर्डर को धाराशाही कर देते हैं तो फिर यहां पर पहुंच पाना मुश्किल हो जाएगा। हां, अगर ड्यू फैक्टर आ जाता है और ये चीजें स्पिन उतना नहीं होता है तो फिर चीजें कठिन हो सकती हैं और एक दिलचस्प मुकाबला हमें देखने को मिल सकता है। स्कोर कार्ड पे अगर हम नजर डालें तो यहां पर डिकॉक ने चौवन रनों का योगदान दिया, बयालीस Pooran ने इक्कीस गेंदों पे, तो वहीं Krunal ने बाईस गेंदों पे तिरालीस रनों का योगदान दिया और Krunal ने सबको इंप्रेस किया अपनी पारी से।
सैम करन के नाम तीन विकेट रहे, अर्शदीप के नाम दो, रबाडा के नाम एक, राहुल चहर के नाम एक विकेट। 20 ओवरों में एलएसजी ने एक सौ निन्यानवे रन बनाए। देखना दिलचस्प रहेगा कि चेज कैसा होता है। चेज इज ऑन है, ड्यू फैक्टर पंजाब किंग्स के फेवर में, वही जो स्पिन आठ ओवर की गेंदबाजी है वही डिसाइड करेगी ये मुकाबला जीतेगा कौन, क्योंकि भैया जो स्पिनर्स हैं वो पंजाब के मिडिल ऑर्डर के लिए घातक साबित हो सकते हैं, क्योंकि पंजाब के जो बल्लेबाज हैं स्पिन उनकी कमजोरी है। मिलते हैं आपसे अगले रिपोर्ट में। कमेंट सेक्शन में आप कमेंट दाग दीजिएगा कि कौन इस मुकाबले का विजेता होने वाला है। तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और Cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।